ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल है 18 दिसंबर 2023 सोम बार का दिन है मार्गश्री शु यात्रा करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस्पूर्दुषा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो दरपन में अपना चेरा देख करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह साड़े साथ बजे से शुरू हो करके नो बज जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की धनु राशी में वहीं चंद्रमा कुम्ब राशी में मंगल ग्रह व्रश्चिक राशी में बुद्ध ग्रह धनु राशी में देव गुरु अनुसार व्रशब करक कन्या व्रश्चिक एबं मकर ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशाली रेने वाली है कारिक्षित्र में इनको नत्य और प्रगति के उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के साथ नया काम नई जुम्मेदारी इनको मिल सकती है कुल मिलाकर के पांच राशिय वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सुर्योदे सुबह साथ बजे होगा तथा सुर्यास्त शाम को पांच बज के चोटीस मिनिट पर होगा शुबमुर्त की अगर हम बात करें तो सोमबार का दिन है और सोमबार के दिन सबसे पहला जो शुबमु में एक बच के 30 मेंट से लेकर कि तीन बजे तक चर का चोग्ड़ रहे गा एवं तीन बजे कर के शाम को छे बजे तक लाव और म्रत का चोग्ड़ काुग्र Yap है इस दोरान यदि आप कोई भी शूब काम करेंगे मांगलिक कारिक करेंंगे नया काम WiFi तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संग्योग बन सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी 12 राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की भाग्यी का सितारा प्रबल होकर आपको बहुत कुछ देने का प्रयास करेगा अतहसमाई का सम्मान करे घर के वरिष्ट व्यक्तियों के सलहा पर अवश्य ध्यान दे सलहा रूपी उनका आशिरवाद आपके के लिए लाप प्रत साबित होगा कहीं पर निवेश करने या किसी को पैसा उधार देने से पहले अच्छी प्रकार से जांच परताल अवश्य करे भावनाओं में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं किसी सेरवजेनिक इस्थान पर कोई बहस होने जैसी इस्तिती बन रह है बहतर होगा कि अपने काम से ही आपको काम रखना चाहिए और उपाई के रूप में गरीब आदमी को मसूर की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय लाब दायक ग्रह सितियां आपके लिए बन रही है कोई निवेश यदी करने जा रहे हैं तो समय उत्तम है भूमे भवन वाहन भी खरिदने का आप विचार बना सकते हैं परन्तु इससे संबदित कोई भी कारी करने से पहले अ सामाजिक गतिविदियों में आपका विशेस योगदान रहेगा महतुपून संपर्क स्थापित होने से आत्म विश्वास आपका बढ़ने वाला है और उपाई के रूप में कच्चा दूद शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाना आपके लिए शुफलदाई सावित होग आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की किसी निकट संबंदी की परिशानी में आपकी सलहा उनके लिए हल निकालेगी आपका मैन संब्मान बढ़ेगा कुछ अप्रत्याशित चुनोतियां भी आप हो सकते हैं और उपाई के रूप में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए शुप फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अगर कोई शास्की कारी रुका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की परिवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेने से कोई उचित परिणाम आपके सामने आएंगे कारियर संबन्दी कोई नया आउसर मिलेगा किसी खास या बड़े व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी और उनसे आपको फाइदा भी होगा तथा मानसिक शांती भी आपको प्राप्त होगी कुछ नई जुम्मेदारिया आपको मिलने वाली है और सकारात्मक गतिविधियों के साथ आप आगे बढ़ेंगे धनलाब होगा चिंता न करे समय आपका साथ पूरा पूरा देगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज कुछ नया करने की आपके अंदर एक उर्जा बनी रहेगी धर्म तथा आध्यात्म में आपकी रूची बढ़ेगी विध्यारतियों को कैरियर से संबंदित सकारत्मक परिनाम प्राप्त होंगे उससे सुकुन भी मिलेगा व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार तथा अपने रिस्तेदारों के लिए उचित समय निकाल लेंगे कोई भी काम करने से पहले अच्छी प्रकार से सोच विचार करना बहुत अवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में बैसन से बनी मिठाई चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की ग्रहों की स्तितियां आपके लिए भरपूर सहयोगात्मक बनी हुई है आप किसी भी कारी में हाट डालेंगे उसमें सफल अवश्य ही होंगे प्रपान्तु प्रापर्टी की खरीत फरोक्त संबंदि अगर कोई कारी आप करने जा रहे हैं तो उसमें लापरबा ही बिलकुल न करे कोई भी दस्तावेज बिना पड़े हस्ताक्षर न करे आलस्य और मोज मस्ती में समय व्यर्थ व्यतीत न करे इसकी वज़े से आप अपनी कई महत्वपूर्ण उपलग्धियों को गमा सकते हैं दिखावे की प्रबत्ती से दूर रहे तथा जीवन की वास्तुक्ता का सामना करे व्यावसाई क्षेत्र में सारे फेसले खुद ही ले अज मैर्केटिंग संबंदिक कारियों को इस्तगित रखे क्योंकि इनमें समय व्यार्थ होने के अलबा कुछ हासिल नहीं होगा नोकरी में अपने लक्ष को प्राप्त करने में आप सफल रहेंगे आपको प्रमोशन भी प्राप्त हो सकता है मैंसमान के सांथ साथ आपको आर्थिक फाइडा होने का दिन भी है रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त होगा संतान संबंदी कोई कार यदि अटका हुआ है रुका हुआ है तो उसके भी शुब समाचार आपको मिलने वाले हैं उपाई के रूप में यदि आप सफेद रंग की कोई भी वस्तू का दान जैसे चावल या शकर का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासीगी आज आपकी आर्थिक योजना से संबंदित लक्ष आसानी से फलिभूत हो जाएंगे जिसकी वज़ा से मन प्रफुल लित रहेगा धार्मी कारियों में आपका योगदान बढ़ेगा आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे किसी भी नकारत्मक परिस्थिती में अपना आपा न खोए शांती पूर्ण तरीके से परिस्थितियों का सामना करे विध्यारती वर्ग भी अपनी पढ़ाई के प्रती लापरवाह हो सकते हैं जिसका दुष्प्रभाव उनके परिनाम पर पढ़ सकता है व्यर्थ के बाहरी संपर्कों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णू जी के मंदिर में हल्दी का दान करेंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की अगर कुछ परिवर्तन या सुधार संबंदी योजना आप बना रहे हैं तो उसमें आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी नया काम नई जिम्मेदारी आपको मिलने वाली है धनलाब भी होगा इसके साथ साथ आपको सम्मान भी प्राप्त होगा यदि आप नया काम जैसे नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं या नई नोकरी की तलाश में हैं तो वो तलाश आपकी पूर्ण हो जाएगी लेकिन शत्रू आपको परिशान करने का प्रयास कर सकते हैं धनलाब होगा घर परिवार में नई खुशियों का आगमन होगा कोई नजदी की मित्र या रिस्तिदार जलन की भावना से आपके खिलाब कोई ने कोई अफवा फैला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बच कर रहे व्यापार व कामकाच को लेकर आप बहुत गंभीर वो समार्पित रहेंगे उपाय के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की समान विचारधारा वाले लोगों से संपर्क होगा आपके किसी खास उनर तथा नालेज की तारीफ होगी युवा वर्ग को कोई उत्तम कारी की जुम्मेदारी मिल सकती है या बड़ी नोकरी भी उनको प्राप्त हो सकती है पिछले दिनों जो महनत की है उसके भी परिणाम देखने को मिलेंगे उपाय के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कुम्प राशी की आर्थिक पक्ष कुछ मजबूत बनेगा दोस्तों के साथ पारिवारिक मनोरंजन के कारिक्रम बन सकते हैं खुश्नुमा माहोल में आप दिन व्यतित करेंगे अब हम बात करते हैं मीन राशी की कुछ समय अपनी रूची पूर्ण कारियों में आपका व्यतित होगा इसे आपको आत्मिक शान्ती वा खुशिया प्राप्त होगी व्यस्तता भरी दिन चरिया आपकी रहेगी ठकान भी आपकी दूर होगी बच्चों से संबंदित जो समस्या है उसका भी निवारन आपको हो जाएगा ध्यान रखे कि किसी महत्यपूर्ण वस्तू को चोरी होने य उनको उत्पन हो सकती है मशीन डी तथा कार खाने से संबंदित व्यवसाय में कोई बड़ा आउडर मिल सकता है इसलिए पूरी महनत और एकागरता के सांथ में आपको काम करना चाहिए और उपाई के रूप में मा लक्ष्मी जी को पीला फूल चड़ाना आपके लिए शु इस ग्यान वर्थक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कुष्टने सादर धनिवाद